सो हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel success Rojgar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार कृषि विभाग में जिला एवं block स्तर की सीधी भर्ती निकाली गई है और ये जिला और block स्तर पर सबसे बड़ी भर्ती है जो कि एक हज़ार इकतालीस पदों पर भर्ती निकाली गई है। और इसके लिए आपको दोस्तों बता दें कि कई तरह के पोस्ट यहाँ पे निकाले गए, जिसके लिए योग्यता क्या रखी जाएगी, चयन किस प्रकार से होगा और वेतन कितना दिया जाएगा। और दोस्तों आपको बता दें कि यह सीधी भर्ती है, आवेदन आपको ऑनलाइन के माध्यम से ही करना होगा। तो दोस्तों आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं, क्योंकि कृषि विभाग के अंतर्गत आप सभी लोगों का डिमांड बहुत ज़्यादा रहता है कि कृषि विभाग के अंतर्गत जो कि जिला और block स्तर पर कौन कौन सी भर्ती आई हुई है। तो आज की इस वीडियो में मैं उपस्थित हो चुका हूँ लेकर एक नई भर्ती को लेकर, और इसमें एक ही नहीं कई तरह के पोस्ट निकाले गए जो कि कृषि विभाग के अंतर्गत है और इसमें आवेदन भी शुरू है, तो apply online के माध्यम से है, जो कि आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में मिलने वाली है। सो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो के साथ शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहिए और किसी भी तरह का कोई भी डाउट होता है नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, आपको प्रॉपर रिप्लाई मिल जाएगा। आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी देना चाहते हैं कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए और बेल आइकन को हिट जरूर कर लीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोज का नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को मिलता रहे। और दोस्तों इस वीडियो को उन सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा जो कृषि विभाग में काम करना चाहते हैं और कृषि विभाग यानी कृषि डिपार्टमेंट के अंतर्गत जो नौकरी करना चाहते हैं, उनके साथ भी शेयर कर दीजिएगा। और Telegram channel को ज्वाइन करना कंपलसरी है, क्योंकि वहां पे हर छोटी बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करता रहता हूं। तो Telegram channel का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आइए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले दोस्तों हम आ चुके हैं ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उस पर, और यहाँ पे गाइडलाइंस देख सकते हैं और यहाँ पे प्रखंड स्तरीय जो कि यहाँ पे देख सकते हैं ये भर्ती है और यहाँ पे जिला स्तरीय भी भर्ती निकाली गई है। तो यहाँ पे कई तरह के भर्ती है जिसके बारे में आपको फुल्ली इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले यहाँ पे जो आप सभी लोग देख सकते हैं कृषि विभाग Bihar पटना, यहाँ पे कुछ शॉर्ट में इन्फॉर्मेशन दिया गया है, इसके बारे में सबसे पहले समझते हैं कि बिहार कृषि प्रबंधन एवं प्रसार प्रशिक्षण संस्थान बामेती Bihar Patna, national mission on agriculture extension and technology के अधीन sub mission on agriculture extension ATMA योजना के अंतर्गत जिला या प्रखंड स्तर पर आत्मा योजना तथा उक्त योजना के क्रियान्वयन हेतु राज्य योजना मद से विभिन्न रिक्त पदों पर संविदा आधारित नियोजन हेतु नियमावली जारी किया गया है, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। कुछ परिचय यहाँ पे दिया गया है इंट्रोडक्शन शॉर्ट में, तो ये आपको इसको भी रीड कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आप यहाँ से शुरू करता हूँ आवेदन पत्र का आमंत्रण जो कि यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे लिखा गया है कि जिला या प्रखंड स्तर पर आत्मा योजना एवं आत्म आत्मा योजना के कार्यान्वयन के लिए राज्य योजना मद से विभिन्न पदों पर संविदा आधारित नियोजन हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किया जाएगा। संबंधित पदों पर न्यूनतम शैक्षिक योग्यता, कार्य अनुभव, अधिकतम उम्र सीमा एवं नियम मासिक मानदेय का विवरण निम्न प्रकार से है, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। क्रम संख्या यहाँ पे बताया गया, पद का नाम जो कि देख सकते हैं, रिक्त पदों की संख्या, न्यूनतम शैक्षिक योग्यता क्या रहेगी, कार्य अनुभव क्या रहेगा और अधिकतम उम्र सीमा क्या रहेगी वो भी है, और नियत वेतन जो कि यहाँ पे कितना रहेगा वो भी बात किया गया है।
सबसे पहले यहाँ पे जो आप सभी लोग देख सकते हैं नंबर वन जो पोस्ट है वो प्रखंड तकनीकी प्रबंधक आत्मा योजना अंतर्गत प्रखंड स्तर पर यह भर्ती है, जिसमें कुल पदों की संख्या दो सौ अट्ठासी है। न्यूनतम शैक्षिक योग्यता इसके लिए क्या होगा, तो यहाँ पे देख सकते हैं कृषि या उद्यान या कृषि आमंत्रण या वानिकी या पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान या मत्स्य या गव्य प्रौद्योगिकी विषय में स्नातक की डिग्री, इनमें से किसी में भी आपका स्नातक यानी डिग्री आप पास है तो आप इस फॉर्म के लिए योग्य है। साथ में कार्य अनुभव भी कुछ बताया गया है, जैसे कि भारत या राज्य सरकार अधीन के सरकारी संस्थानों या संगठनों या वित्त पोषित संस्थानों तथा आईसीएआर कृषि विज्ञान केंद्र या आत्मा या कृषि उद्यान मत्स्य पशु विज्ञान डेयरी, इनमें से किसी में भी आपका तीन साल एवं स्नातकोत्तर के लिए दो वर्ष का कार्य अनुभव है तो आप इस फॉर्म के लिए योग्य है। वही यहाँ पे जो कि बताया गया है कि अधिकतम उम्र सीमा कितना रहने वाला है, तो सैंतीस वर्ष जो कि विज्ञान प्रकाशन की तिथि तक अधिकतम उम्र सीमा है और सामान्य प्रशासन विभाग का संकल्प संख्या इतना इतना के अनुरूप होना चाहिए और इसमें वेतन आपको तीस हज़ार दिया जाएगा, जो कि यहाँ पे साफ ये चीज़ मेंशन किया गया है। सेकेंड पोस्ट की बात करूँ तो सहायक तकनीकी प्रबंधक आत्मा योजना अंतर्गत प्रखंड स्तर पर यह भी है और इसमें कुल पदों की संख्या पाँच सौ सतासी है। इसके लिए भी आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, तो कृषि या उद्यान या कृषि अभियंत्रण या वानिकी या पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान या मत्स्यिकी या गव्य प्रौद्योगिकी विषय में स्नातक की डिग्री है तो आप इस फॉर्म के लिए योग्य है। इसमें कार्य अनुभव नहीं मांगा गया है और इसके लिए भी आपको सैंतीस साल मैक्सिमम रखा गया है, पच्चीस हज़ार आपको सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ साथ नेक्स्ट पोस्ट की बात करें जो कि ये भी प्रखंड स्तर की है और लेखापाल की है, जो कि राज्य योजना अंतर्गत प्रखंड स्तर की है, जिसमें एक सौ साठ पोस्ट इसके लिए निकाले गए हैं और इसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशन बीकॉम यानी आप बैचलर ऑफ कॉमर्स से आप डिग्री पास है तो आप इस फर्म के लिए योग्य है। और इसमें आपको कार्य अनुभव कितना मांगा गया है तो तीन वर्षों इन सभी में से जो कि आप देख सकते हैं। और इसके लिए भी आपको अधिकतम उम्र सीमा सैंतीस वर्ष रखा गया है। मिनिमम की अगर बात करें तो इक्कीस या बाईस के समथिंग आपका रहने वाला है और सैलरी की बात करें तो बाईस हज़ार पाँच सौ आपको सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ साथ जिला स्तरीय पोस्ट की बात करें तो आशुलिपिक सह लिप हाँ लिपिक की है, जो कि राज्य योजना अंतर्गत जिला स्तर पर यह भर्ती है और इसमें कुल छः सीट है। और इसमें आपको क्या क्वालिफिकेशन रहने वाला है तो स्नातक एवं आशुलिपि का प्रमाण पत्र तथा कंप्यूटर में छः माह का डिप्लोमा आप अगर है पास है तो आप इस फॉर्म के लिए योग्य है। वही बात करें इसमें आपका जो कि कार्य अनुभव की, तो इसके लिए भी आपको तीन साल इन सभी में से रहने वाला है, किसी एक में भी आप है तो आप इस फॉर्म के लिए योग्य है। सैंतीस साल इसके लिए मैक्सिमम एज लिमिट है और बाईस हज़ार पाँच सौ इसके लिए भी आपको सैलरी प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके साथ साथ नोट में कुछ बताया गया, जिलावार या पदवार एवं कोटिवार रिक्त पदों की संख्या के विवरण अनुलग्न एक के रूप में संलग्न है। संविदा पर नियोजन हेतु पात्रता सबसे पहले इसमें क्या बताया गया है वो उसके बारे में समझते हैं।
सबसे पहला नंबर पॉइंट बताया गया, अभ्यर्थी भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरा पॉइंट, Bihar के बाहर के अन्य राज्यों के अभ्यर्थी को आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। तीसरा पॉइंट, कंडिका संख्या एक में अंकित आवेदित पद के अनुसार सभी अर्हता को पूरा करता हो, वैसे कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। उम्र सीमा के बारे में यहाँ पे बताया गया प्रत्येक पद के लिए अधिकतम उम्र सीमा निर्धारित है, परंतु Bihar सरकार के द्वारा समय समय पर प्रवृत्त अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति या पिछड़ी जाति या अत्यंत पिछड़ी जाति या पिछड़ा वर्ग महिला या महिला आ, महिला को नियमानुसार उम्र सीमा में छूट अनुमान्य होगी। यह छूट पिछड़ा वर्ग में पिछड़ा वर्ग एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग पुरुष एवं महिला के लिए 40 वर्ष, आरक्षित महिला आरक्षित वर्ग महिला के लिए 40 वर्ष तथा अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुष एवं महिला के उम्मीदवारों के लिए 42 वर्ष अनुमान्य होगी, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। आरक्षण के बारे में बताया गया, आरक्षण का लाभ यहाँ पे जो आरक्षण कैटेगरी से आते हैं उसमें यहाँ पे बताया गया कि सामान्य प्रशासन विभाग Bihar पटना द्वारा राज्य सरकार की सेवाओं में सीधी नियुक्ति के लिए समय समय पर निर्धारित आरक्षण प्रावधान वर्तमान नियोजन में लागू होंगे। तो जो आरक्षण कैटेगरी से आते हैं उसको आरक्षण का लाभ दिया जाएगा। नोट में यहाँ पे आप पढ़ सकते हैं। आवेदन देने की प्रक्रिया जो कि किस तरीके से होगा, तो यहाँ पे बताया गया है आवेदन पत्र ऑनलाइन ही स्वीकार किया जाएगा। बामेती के वेबसाइट जो कि यहाँ पे दे रखा है W W W dot Bameti dot O R G तथा कृषि विभाग Bihar के website H T T P S slash state dot Bihar dot G O V dot in slash krishi slash citizen home dot H T M L पर आवेदन करने हेतु लिंक दिया जाएगा, जिसके माध्यम से ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। फिलहाल ऑनलाइन कब से स्टार्ट होगी और ऑनलाइन जैसे ही स्टार्ट होगी तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको ऑफिशियल ही बताया जाएगा कि किस तरीके से अप्लाई करना है। आवेदन पत्रों से संबंधित डाटा का संधारण संधारण डीबीटी कोषांग कृषि विभाग के माध्यम से लिंक देकर लिंक लेकर किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन पत्र पत्र विज्ञापन की तिथि से 15 अप्रैल 2023 के 5 बजे अपराह्न तक सबमिट किया जा सकता है। कोई अभ्यर्थी राज्य के किसी दो जिले में एक से अधिक पद के लिए आवेदन कर सकता है। यानी कि यहाँ पे एक ध्यान देने योग्य बात है कि कोई अभ्यर्थी राज्य के किसी दो जिले में एक से अधिक पद के लिए आवेदन कर सकते हैं। यानी कि कोई भी अभ्यर्थी हो, चाहे महिला हो या पुरुष हो, वो राज्य के किसी दो जिले में एक से अधिक पोस्ट के लिए आवेदन आप कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन में बताया गया है। काउंसलिंग के पश्चात योग्य अभ्यर्थी को नियोजन पत्र दिया जाएगा। नियोजन हेतु समय सीमा का निर्धारण जो कि यहाँ पे बताया गया है। नंबर वन में कार्य का विवरण, समय सीमा और दायित्व। ऑनलाइन आवेदन देने की अंतिम तिथि एवं प्रमाण पत्रों को अपलोड करना, जैसे कि समय सीमा यहाँ पे बताया गया है कि 15 अप्रैल 2023 के 5 बजे अपराह्न तक, और दायित्व डीबीटी कोषांग कृषि विभाग जो की है। दूसरा, draft list of short listed candidates का प्रकाशन जो होगा 18 अप्रैल 2023 और डीबीटी कोषांग कृषि विभाग या बामेती, जो कि आप देख सकते हैं। तीसरे पॉइंट की अगर बात करें तो आवेदक अपनी आपत्ति डीबीटी कोषांग कृषि विभाग को भेज सकेंगे बाईस बाईस से तेईस अप्रैल 2023 को और डीबीटी कोषांग कृषि विभाग या बामेती, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट नेक्स्ट की बात करें तो आपत्ति के निराकरण के पश्चात जो कि final list of short listed candidates का प्रकाशन जो होगा उनतीस अप्रैल 2023 को होगा, डीबीटी कोषांग या कृषि विभाग बामेती के द्वारा होगा। आवेदन पत्र एवं प्रमाण पत्रों का डाउनलोड करना जो कि दो से पाँच मई 2023 को होगा, जिला स्तर पर रहेगा, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। कार्य का विवरण यहाँ पे बताया गया, समय सीमा और दायित्व, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। तो ये किस तरीके से होगा, इसके बारे में कितना कौन कौन से डेट को होगा, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन किया गया है। इसके बारे में आप अधिक जानकारी ले सकते हैं, हमारे Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे इसका पीडीएफ हम डाल देंगे, वहाँ से आप इजीली इसको रीड कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। और जिला स्तर पर आवेदन पत्रों एवं संबंध प्रमाण पत्रों के सत्यापन तथा नियोजन प्रक्रिया पूरी कराने हेतु जिला स्तर पर चयन समिति का गठन, समिति के सदस्यों का विवरण निम्न प्रकार से होगा, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। तो ये इस तरीके से रहने वाला। और जिला स्तरीय समिति के निम्नलिखित कार्य होंगे, जो कि वो कौन कौन से कार्य होंगे वो यहाँ पे मेंशन किया गया है। नियोजन की प्रक्रिया किस तरीके से होगी तो वो यहाँ पे बताया गया है कि जैसे कि final list of short listed candidate द्वारा प्रमाण पत्रों को वेबसाइट पर अपलोड करने की प्रक्रिया में अभ्यर्थी के द्वारा अपलोड किए गए प्रमाण पत्रों को डाउनलोड करने का लिंक जिला जिलों को दिया जाएगा। आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि के उपरांत निर्धारित तिथि को जिला की चयन समिति के समक्ष सभी अभ्यर्थियों को पदवार कोटिवार प्रारूप मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी तथा उसे संबंधित जिला के वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। इस प्रारूप पर कोई भी अभ्यर्थी निर्धारित तिथि का निर्धारित तिथि तक चयन समिति के सदस्य सचिव के समक्ष आपत्ति कर सकता है। आपत्ति या दा, दावों पर विचारक के उपरांत अंतिम मेधा सूची का प्रकाशन किया जाएगा तथा काउंसलिंग के पश्चात योग्य अभ्यर्थी को नियोजन पत्र दिया जाएगा। प्रमाण पत्रों के सत्यापन के दिन अभ्यर्थी की व्यक्तिगत उपस्थिति अनिवार्य है, अन्यथा अभ्यर्थी का अभ्यर्थिता स्वतः रद्द समझी जाएगी। तो इस दिन आपको कंपलसरी है, उपस्थित आपको प्रेजेंट होना अनिवार्य है। ऑनलाइन आवेदन करते समय अभ्यर्थी आरक्षण कोटि का लाभ लेना चाहते हैं तो उसका समक्ष पदाधिकारी, अनुमंडल या जिला पदाधिकारी द्वारा निर्गत प्रमाण पत्रों की छाया प्रति संलग्न करना होगा, अन्यथा सामान्य श्रेणी में समझा जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करते समय नियत प्रविष्टि के अधीन इंगित आरक्षण का दावा नहीं करने पर किसी भी परिस्थिति में आरक्षण का लाभ दे नहीं होगा। ऑनलाइन आवेदन आवेदन ऑनलाइन आवेदन भरते समय सभी शैक्षिक योग्यता एवं अनुभव प्रमाण पत्रों प्रमाण पत्र अपलोड करना अनिवार्य होगा। ऑनलाइन ऑनलाइन के माध्यम से प्राप्त आवेदन एवं अनुलग्नक में कोई संशोधन नहीं किया जाएगा। प्रखंड तकनीकी प्रबंधक एवं सहायक तकनीकी प्रबंधक के पद पर नियोजन के लिए आवेदकों के मेधा सूची का निर्धारण किस तरीके से होगा, तो वो यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे कि कुल 100 अंकों का मेधा सूची निम्न प्रकार तैयार किया जाएगा, जैसे कि नंबर वन शैक्षिक योग्यता पर अधिकतम 80 अंक, जो कि यहाँ पे बताया गया मैट्रिक के कुल प्राप्त प्रतिशत अंक प्लस इंटरमीडिएट के कुल प्राप्त प्रतिशत अंक प्लस स्नातक के कुल प्राप्त प्रतिशत बाई थ्री गुने जीरो पॉइंट एट्टी अंक, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पे रहने वाला निर्धारित अनुलग्न अनुभव वर्ष में अतिरिक्त अनुभव वर्ष के अधिकतम दस अंक, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये किस तरीके से होगा यहाँ पे मेंशन किया गया है। इन सभी चीज़ों के बारे में आप रीड कर सकते हैं। शैक्षिक योग्यता के लिए अंक जो कि किस तरीके से होगा वो यहाँ पे बताया गया है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आप यहाँ से रीड कर सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें ऐसी दिया गया है, इसमें कुल बारह पेजों में ये जारी किया गया है, जो कि आप इसको अच्छे से रीड कर लीजिएगा और समझ लीजिएगा। और आपको अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, आपको प्रॉपर रिप्लाई मिल जाएगा। नियोजन की जो अवधि होगा वो कितने दिनों के लिए होगा तो वो यहाँ पे देख सकते हैं। संविदा पर नियोजन योजना अवधि तथा अथवा अधिकतम साठ वर्ष की आयु तक के लिए अथवा दोनों में से जो पहले हो तक के लिए किया जाएगा, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। नियोजन की समाप्ति आपको किस तरीके से होगी, कितना दिनों के लिए है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन किया गया है। अवधि विस्तार आपको किस तरीके से होगी वो सारी चीज़ें मेंशन किया गया है। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आया होगा। इसका जो पीडीएफ है आप टेलीग्राम में डाउनलोड कर सकते हैं, टेलीग्राम में मैं डाल दूंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है और इतना बता पाना मुश्किल हो रहा है वीडियो में, क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है। और दोस्तों आपको कोई भी जानकारी चाहिए नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, या फिर आपको उसका जो प्रतिशत वगैरह जो कि किस तरीके से होगा उसके बारे में जानकारी चाहिए तो प्रॉपर आप बताइएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, आपको एक वीडियो के माध्यम से कंप्लीट जानकारी दिया जाएगा कि किस तरीके से आपको इसमें चयन वगैरह होगा और इसका जो अंक जो है यानी मार्क्स वो किस तरीके से काउंटिंग होगा। सो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको ये जानकारी पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी ये जानकारी मिल सके। मिलता है दोस्तों अगले वीडियो में।